नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। एकादशी का व्रत रखने वालों के जीवन में खुशियां भर जाती है और मृत्यु के पश्चात मोक्ष की प्राप्ति होती है। मार्गशीर्ष माह के शुक्ल पक्ष में पड़ने वाली एकादशी को मोक्षदा एकादशी कहते हैं। वैसे तो हिंदू धर्म में एकादशी का बहुत महत्व है और इस दिन अगर विधि विधान से भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा की जाए तो घर परिवार में खुशियां भर जाती है। मृत्यु के पश्चात मोक्ष की भी प्राप्ति होती है और अगर धार्मिक मान्यताओं की माने तो मोक्षदा एकादशी का व्रत रखने से पितरों को मोक्ष की प्राप्ति होती है। शुभ मुहूर्त क्या है, पारण कब करें? देखिए, इस बार मोक्षदा एकादशी का व्रत 22 और 23 दिसंबर दो दिन रखा जाएगा। 22 दिसंबर को गृहस्थ जन व्रत रखेंगे, 23 दिसंबर को वैष्णव व्रत रखेंगे। एकादशी तिथि का प्रारंभ 22 दिसंबर 2023 को आठ बजकर सोलह मिनट सुबह आठ बजकर सोलह मिनट पर होगा। एकादशी तिथि का समापन 23 दिसंबर की सुबह सात बजकर ग्यारह मिनट पर होगा। 23 दिसंबर को व्रत तोड़ने का समय रहेगा दोपहर एक बजकर बाईस मिनट से शाम तीन बजकर छब्बीस मिनट के बीच। और 23 दिसंबर को पारण तिथि के दिन हरिवासर समाप्त होने का समय है दोपहर बारह बजकर उनसठ मिनट पर। 24 दिसंबर को जो लोग व्रत रखेंगे वो व्रत तोड़ने के लिए सुबह 24 दिसंबर को जो लोग व्रत तोड़ेंगे ना, जो 23 तारीख को वैष्णव लोग जो व्रत रखेंगे वो 24 तारीख को पारण करेंगे और पारण का समय रहेगा सुबह सात बजकर ग्यारह मिनट से सुबह नौ बजकर पंद्रह मिनट के मध्य। 24 दिसंबर को पारण के दिन द्वादशी सूर्योदय से पहले समाप्त हो जाएगी, याद रखिएगा। इस दिन पूजा कैसे करेंगे? सिंपल तरीके से अगर दो शब्दों में जाने तो सुबह जल्दी उठकर स्नान वगैरह से निवृत्त हो जाए, घर के मंदिर में दीपक जलाएं, भगवान श्री हरि को गंगा जल से अभिषेक करें, पुष्प तुलसी दल अर्पित करें, संभव हो तो व्रत रखें, भगवान को भोग लगाएं। भगवान को सिर्फ सात्विक चीज़ का ही भोग लगाइएगा, भोग में तुलसी का पत्ता जरूर हो। और इस दिन भगवान श्री हरि के साथ माँ लक्ष्मी की भी पूजा करें। पूरे दिन भजन कीर्तन करें और रात के समय 11 से 1 के मध्य अपने घर के पूजा स्थान पर एक दिया जरूर जलाइए, कम से कम आधा घंटा जले ऐसा व्यवस्था कीजिएगा, हर कामना पूरी होती है। और इस दीपक में दो लौंग डाल दीजिएगा। तो हम आपसे विदा लेते हैं। पसंद आए तो लाइक कर, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।